वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके मेल आइकन में आल को प्रेस कर दीजिए नमस्कार, ट्रेंस एंड टेवल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है शाजहापुर रोजा सेक्षन पर रोजा बाइपास के ऊपर जो आठ गर्डर रखे जाने थे उनका कारी पूरा हो गया है, ये वीडियो भेजा है अयूब खान ने अयूब भाई वीडियो भेजने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेंड खड़ी हुई है और आठ गर्डर टोटल इस रोजा बाइपास पर रख दिये गए हैं विगत दिनों इस कारी के चलते जो ट्रेंस थी इस सेक्षन की विशेशकर जो दिन में निकलती हैं उनको अलग-अलग स्टिशन पर रोका जाता था रेगुलेट किया जाता था क्योंकि यहाँ पर यह भारी भरकम गर्डर्स रखे जा रहे थे इनकी लॉंचिंग चल रही थी तो एके करके अब यह आठ गर्डर्स पूरे रख दिये गए हैं चार-चार गर्डर्स दोनों तरफ जिनके उपर अब जल्दी ही सड़क निर्मान किया जाएगा ताकि फिर जो लोग हैं जिनको सीतापुर से बरेली की दिशा में जो लखनों से आते हैं बाइकार या जो ट्रक्स आती हैं या जाती हैं सीतापुर की दिशा में उनको अब रोजा में जाम से मुक्ती मिल जाएगी ये चार लेन का बाइपास तयार हो जाएगा जिसके चलते जो ट्रैफिक की समस्या है रोजा के अंदर वो खतम हो जाएगी तो इससे स्थानी लोगों को भी फाइदा मिलेगा राहत मिलेगी और लोगों का भी समय बचेगा जो बाइकार बाइड रोड ट्रैवल करते हैं ल इसके साथ साथ एक और खबर निकल करके सामने आ रही है कि मुरदाबाद से रुजा तक जो ट्रैक्स हैं उनकी संख्या बढ़ाई जाएगी वर्तमान में जो डबल लाइन है इसमें पहले हो रहा था कि एक ट्रैक और बढ़ाया जाएगा लेकिन अब चार ट्रैक्स के लिए स जाएंगे भविश में इसके लिए सर्वे किया जा रहा है और उमीद करते हैं कि इस पर जल्दी ही मुहर लग जाएगी और उसके बाद ये कारे भी जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए रेलवे को क्योंकि यहां पर रेल गाडियां माल गाडियों के चलते पिट जाती है घंटों लेट हो जाती हैं तो उमीद है कि आने वाले समय में मुरादाबाद से रोजा तक अब चार ट्रेक का जो कारी है वो किया जाएगा क्योंकि मुरादाबाद से भी साहरनपुर और जो हमारा गाजियाबाद रूड है दो तरफ से वहाँ पर लोड आता है और उसी प् प्रेंस का वो बढ़ जाता है जिसके लिए बहुत जरूरी है कि यहाँ पर भी चार ट्रेक्स किये जाएं तो यह था एक छोटा सा अपडेट